नमस्कार आप देख रहे हैं खबर आरपार निर्मल गंगा फिजियोथ्रेपिक किल्निका हुआ रक्षॉल में रोड में शुभारम्ब तो चलिए जानने की कोशिज करते हैं डंगडर प्रभु से कि क्या कुछ काना है उनका सबसे पहले सभी दर्शकों क्यारबरा मेरा नमस्कार मैं डक्टर प्रभु कुमार गुपता रक्षॉल में रोड में निर्मल गंगा फिजियोथ्रेपिक किल्निका उद घाटन किया हुआ है जिसका सुभारम्ब हुआ है और में रोड रक्षॉल में हनुमान मंदिर के सामने ह है और अनमंडली अस्पता जो सरकारी अस्पताल है उसके सामने है क्या मतलब की जो है इसका फिल्ड बहुत बड़ा है अभी तो लोकल एरिया में डॉक्टर के द्वारा ही आता है लेकिन काफी बड़े सहरों में अच्छे सहरों में फिजियोथ्रेपिक है इमेज इतना है क इसमें घुटना दर्द कमरद गरदन दर्द सारे जोड़ों के दर्द का इलाज होता है मासपेसियों से संब्दित सारे प्रोब्लम का इसमें समयधान किया इक्साइसे और मसीन द्वहरा बहुत सारे बिमारी का इलाज के जिसे परलाइसिस हो गया लाकवाजिस को बोलते हैं जो जनम जात बच्चा बिंगलंग पायदा होता है उसका भी ट्रीटमेंट यहां पे होता है जिसका गुर्दन जुल गया रहता है शलाइब आते रहता है इस सारे पारकार का उसके बाद यहां तक जब सुब्दा नहीं मिलता है तो मरीज को दूसरे जगा जाना पड़ता है मेरा यह पुरा कोशिस रहेगा कि मरीज को दूसरा जगा नहीं जाना पड़े और यहीं पर उचित इलाज हो जब से ज़्यादा है गाउं में परलाइसिस का में परलाइसिस का में फिज्योथ्रेपी है एक्ससाइज के द्वारा ही ठीक होता है दावा खाने से कुछ हद तक सुधार होता है लेकिन ठीक नहीं होता है और ऐसे बहुत सारे डॉक्टर हैं जो बताते हैं कि यह है हुआ है ऐसा कुछ नहीं है जो भी है गरीब के लिए या अमिर के लिए सब के एकदाम इमंदारी के साथ रिजल्ट दिया जाएगा और जो नहीं होने वाला गो उसको बोल दिया जाएगा कि यह मेरे यह के लिए लोग डॉक्टर बनते हैं या मनी अर्जन के लिए तो आपका मतलब क्या देश से बहुत होना चाहिए सबसे हिंक करना है ठीक होना चाहिए पैसा अपने जगह पर है सेवा अपने जगह पर सब्सक्राइब यहीं बोलेंगे जितने भी मरीज जो है जिनको जरूरी है कराना वो आकर के निर्माल गंगा फिजो त्रेपी किलिक में जो में रोड रॉक्सौल में हन्मान मंदिर के सामने वहां पर किर्प्या आए और अपन ट्रीट्मेंट करा है